नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है technicalsarthi चैनल में। आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने नंबर पर VI app के माध्यम से कैसे recharge कर सकते हैं और साथ ही आप कैसे Cashback भी प्राप्त कर सकते हैं। इस video में मैं आप सबको लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मैंने Cashback प्राप्त किया है। VI app में पेमेंट का ऑप्शन हम Cred App के माध्यम से करेंगे और जो Cashback हमें मिलेगा वो भी Cred App में ही मिलेगा।
आइडिया के नंबर पर recharge करने के लिए हमें सबसे पहले VI app को ओपन कर लेना है। VI app का होम पेज कुछ इस प्रकार का हमें दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा recharge पैक ख़त्म हो चुका है। यहाँ पर आइडिया के नंबर पर recharge करने के लिए हमें recharge now वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें कुछ recharge कूपन्स दिखा दिए जाएंगे। यहाँ पर आपके अकॉर्डिंग जो भी सूटेबल जो आपका recharge हो वो आप यहाँ पर कर लेंगे। मुझे यहाँ पर एक 199 का recharge करना है तो मैं उस पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद आप सबसे पहले Cred App का ऑप्शन देख सकते हैं। यहाँ पर क्रेड पे से पेमेंट करने पर हमें पचास रुपये तक का जो Cashback है वो मिल सकता है। यहाँ पर आप ऊपर सबसे पहले क्रेड पे का ऑप्शन देख सकते हैं। यहाँ पर हमें पचास रुपये तक का Cashback प्राप्त हो सकता है। इसके लिए मैं Cred App पर क्लिक कर दूंगा और प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर हमें कुछ टाइम वेट कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें पचास रुपये तक का Cashback मिल सकता है। अब हमें वापस से प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना सीवीवी, अपने क्रेडिट कार्ड का सीवीवी, क्योंकि Cred App में हमें अपना क्रेडिट कार्ड ऐड करके रखते हैं तो इसीलिए हमें अपने क्रेडिट कार्ड का सीवीवी एंटर कर देना है। उसके बाद हमें प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ टाइम फिर से प्रोसेसिंग में लग जाएगा। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना ओटीपी एंटर कर देना है जो भी हमारे रजिस्टर्ड फ़ोन पर आएगा। यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि हमारा जो recharge है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो recharge है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। अब हमें अपना Cashback चेक करने के लिए सबसे पहले VI app को क्लोज़ कर देना है और हमें Cred App को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं Cred App को ओपन कर रहा हूँ ताकि हम अपना Cashback यहाँ पर चेक कर सकें। यहाँ पर Cred App को ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक होम पेज दिखाई देगा। यहाँ पर हमें क्लब वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
क्लब वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमें माई रिवार्ड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप मेरे पुराने Cashback देख सकते हो जो मुझे पहले मिले हुए हैं। इसके यहाँ पर हमें क्लब वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लब वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमें स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो Cashback रिवॉर्ड ऑप्शन है, इसके बाद हमारा क्रेड पे रिवॉर्ड ऑप्शन भी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा VI का एक जो Cashback का ऑफर है वो एक्टिवेट हो चुका है। यहाँ पर हमें VI के Cashback को ओपन करने के लिए VI वाले इस बटन को नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो Cashback है वो ओपन हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें पच्चीस रुपये का Cashback मिल चुका है। दोस्तों, कुछ इसी प्रकार से आप भी अपने VI पर Cred App की मदद से recharge करके Cashback अर्न कर सकते हो, Cashback प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों, video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.